नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, सीता राम, जय जय हनुमान जी। दोस्तों, अपने घर के मंदिर में पूजा तो करते हैं और पूजा करते समय दीपक जलाने का नियम तो जरूरी आपको पता होगा। तो जिस दीपक को आपको भगवान का नाम लेकर जलाते हैं, कहीं वह दीपक कुछ गलत संकेत तो नहीं दे रहा आपको। आपके दी की बाती पूरी जल जाती है या फिर उसमें घी और अधजली बात बची रह जाती है और कहीं आपकी दीपक की बाती पर फूल तो नहीं बनता। और तो और दीपक की बाती पर फूल बन जाने का क्या मतलब होता है? तो क्या आप जानते हैं कि दीपक की बाती का पूरा जल जाना और बच जाना क्या संकेत देता है? कहीं आपके जीवन की सभी परेशानियों की वजह आपकी जरा ही दीपक ही तो नहीं जुड़ी हुई है, कहीं आप पहले से जले हुए दीपक में तो बात ही नहीं जलाते हैं। और क्या आपके पूजा का दीपक पुराना है यह नया? आखिर कितने सालों से उस दीपक का इस्तेमाल कर रहे हैं आप? कहीं आपकी भी तो आदत नहीं हर थोड़े दिनों बाद दीपक को बदल देने की। तो दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि अपनी पूजा के मंदिर में दीपक जलाते समय अगर ये गलतियां आपने कर दी तो इनके परिणाम आपको भुगतना ही होते हैं। और दीपक की बाती का पूरा जल जाना और वाटिका बच जाना भी अलग अलग संकेत देता है, जो हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है। तो इन्हीं सब बातों को जानने के लिए इस वीडियो में आखिरी तक हमारे साथ बने रहिए। स्वागत है आपका सीताराम टीवी पर। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें, जिससे कि श्री बागेश्वर बालाजी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। और हो सके तो अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें ताकि वह भी बारह जी महाराज की कृपा प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों, जब हम पूजा करते हैं तो हमारा दीपक कभी-कभी अचानक से बुझ जाता है और कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारी पूजा होने के बाद हम उस दीपक को भगवान के सामने जला छोड़ देते हैं, लेकिन कुछ समय बाद वह खुद ब खुद गुजर जाता है और उसमें अधजली ही और भी बचा रह जाता है। और कभी-कभी तो हमारा दीपक पूरा जल जाता है और उसमें फूल बन जाता है। तो इनकी अलग-अलग नकारात्मक और सकारात्मक परिणाम होते हैं। तो सबसे पहले यह जानते हैं कि अगर हमारे दीपक में फूल बन रहा है तो इसका सीधा मतलब है कि भगवान ने हमारी प्रार्थना को स्वीकार कर लिया है और वह हमारी पूजा से प्रसन्न है और इसका संकेत वह बाती में बने इस पुल के माध्यम से देते हैं। अगर आपके घर में दी शक्तियां मौजूद हैं और आपके साथ साथ वह भी ईश्वर की पूजा में अपना ध्यान लगाती हैं तो आपकी दीपक की बाती में एक से ज्यादा फूल बनते हैं और कभी-कभी तो साक्षात किसी भी देवी देवता का रूप भी दिखने लगता है।
तो अगर आपकी दीपक में फूल बन रहा है तो आप सच में बहुत भाग्यशाली हैं और इसी के साथ दीपक जलने की भी कुछ खास नियम आपको जरूर जाननी चाहिए। दोस्तों, अगर आप पहले से जल्द हुए दीपक में अपनी बात ही रखकर जलाते हैं तो ऐसा करने से दुर्भाग्य आपका पीछा कभी नहीं छोड़ता है। अगर दीपक में पहले जली हुई बातें इराक या फिर हुई और क्लॉज है और आपने अपनी बात थी उसी में रखकर जला दी तो ऐसा करने से भगवान आपसे प्रसन्न होने की बजाय आपसे नाराज हो जाते हैं और आपको इसके बहुत ही भयानक परिणाम देखने को मिलते हैं। आपके बनते हुए काम बिगड़ने लगते हैं, आपकी तिजोरी का धन खर्च होने लगता है और आपके धन आने के सारे रास्ते भी बंद हो जाते हैं। तो हमेशा यह ध्यान रखें कि जब भी आप दीपक जलाएं आप हमेशा साफ सुथरे दीपक का ही इस्तेमाल करें। दोस्तों, इसी के साथ कुछ लोगों की आदत होती है कि वे हर थोड़े दिन बाद अपने दीपक को बदल देते हैं। इस पर गुरुजी का कहना है कि आप जिस दीपक ने पूजा करते हैं आप उसको कभी मत बदलिए, आप उस दीपक को सिद्ध हो जाने दीजिए। जब कोई दीपक रोजाना भगवान के सामने जनता है तो धीरे धीरे वक्त के साथ वो सिद्ध हो जाता है। भगवान की सकारात्मक ऊर्जा उस दीपक में आ जाती है और जब भी आप वो दीपक जलाते हैं आपका तन और मन दोनों पवित्र हो जाता है। तो आपको हर रोज उस दीपक को साफ कीजिए, फिर उसमें बाती रखकर जलाएं। आप जितनी बार भी दी जलाएं उतनी बार उस दीपक को साफ करके बार बार बाती चलाई। लेकिन अगर आप गलती से भी उस दीपक को बदलते हैं तो आपकी तरक्की में रुकावट आ सकती है। तो गुरुदेव का कहना है कि आप अपने दीपक को कभी भी मत बदलिए। लगातार 10 साल 20 साल तक आप उसी दीपक में लगातार भी जलाएं, इससे आपको दीपक सिद्ध हो जाएगा और आप इसका चमत्कार अपने घर में भी देख सकते हैं। अगर आपके घर में कोई भी रोगी हो, बीमार हो या किसी का बुखार नहीं जा रहा हो तो आप इस दीपक को थोड़ी देर के लिए किसी पानी के बर्तन में डालिए और अब उस रोगी को यह पानी पिला दीजिए। 10 से 15 मिनट के भीतर उसका बुखार उतर जाएगा। वहीं अगर आपके घर में किसी को नजर लगी हो या फिर आपके व्यापार में किसी की नजर लगी हो, आपका धंधा अच्छे से नहीं चल रहा हो तो भी आप इस दीपक को तांबे के बर्तन के भीतर पानी में भरकर उसमें डाल दीजिए और रात भर के लिए छोड़ दीजिए। अगले दिन सुबह पानी का छिड़काव अपने घर में और अपनी दुकान पर करिए। ऐसा करने से आपको साफ-साफ परिणाम दिखाई देंगे, क्योंकि जब हम लगातार एक ही वस्तु का प्रयोग अपने पूजा करते हैं तो वह वस्तु शुद्ध हो जाती है। भगवान की जो ऊर्जा होती है वह उस वस्तु में समा जाती है। तो कभी भी अपने मंदिर के दीपक को बदलने की गलती न करें। दोस्तों, अगर आपके मंदिर का दीपक टूट जाता है या फिर खराब हो जाता है या खंडित हो जाता है, आप होता।
भी उस दीपक को बदल सकते हैं, लेकिन फिर भी आप उस दीपक को न फेंकें, बल्कि इसे अपने घर में संभाल कर रखें, क्योंकि यह भगवान की सकारात्मक ऊर्जा का भंडार होता है। वहीं अब आपको यह भी बता देते हैं कि अगर आपकी बात पूरी नहीं जलती, आपके दीपक में ही बच जाता है, तो इसका क्या परिणाम होता है। तो सबसे पहले यह देखिए कि अगर आप किसी भी पेड़ पौधे की पूजा कर रहे हैं और उसे पूजा में जलाए हो दीपक पूरा नहीं जनता या फिर उसमें ही बच जाता है, तो इससे आपके घर में बीमारियां घर बना लेंगे और यह बीमारी कभी भी आपका पीछा कभी नहीं छोड़ेंगे। तो जब भी आप किसी भी पेड़ पौधे या मंदिर के बाहर किसी भी जगह की पूजा करें तो यह ध्यान रखें कि उसकी बातें पूरी जड़े और वतन में ही न बचे, क्योंकि यह आपकी अच्छी सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा प्रभाव देगा। वहीं अगर आपके घर के मंदिर में दीपक की बाती पूरी नहीं जलती या पूजा करते समय दीपक बार बार पूछे जाता है कि जरूर आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास है और यह आपकी पूजा में विघ्न डालने का काम करती हैं। दोस्तों, हमारे घर में अगर कोई बुरी शक्ति होती है या फिर कोई ऐसी ऊर्जा होती है जो यह नहीं चाहती कि आपके घर में भगवान की कृपा हो और आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा हो, तो ये आपकी पूजा सफल नहीं होने देती, क्योंकि दोस्तों एक वातावरण में एक ही तरह की ऊर्जा रह सकती है, या तो सकारात्मक या नकारात्मक, और जो बुरी शक्तियां होती हैं वह यह कभी भी नहीं चाहती कि आपके घर में दैवी शक्तियों का वास हो, क्योंकि अगर आपके घर में भगवान ने अपनी कृपा की तो उन बुरी शक्तियों और ऊर्जा को आपके घर से जाना पड़ेगा। तो यह बुरी शक्तियां हमेशा इसी कोशिश में रहेंगी कि आपकी पूजा में रुकावटें आए और इन्हीं के प्रभाव से हमारा दीपक बार बार बुझ जाता है या फिर हमारी दीपक की बातें पूरी नहीं जलती। तो इस सबसे बचने के लिए आपको क्या करना है कि सच्चे मन से भगवान का स्मरण करना है और जब भी आप दीपक जलाएं तो भगवान से सबसे पहले यही प्रार्थना करें कि आपके आसपास जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा हो वह आपसे दूर रहें और भगवान की कृपा आप पर बनी रहें। साथ ही ऐसी शक्तियों से बचने के लिए जब भी आप दीपक जला आए तो गंगा जल से एक गोल घेरा बना लें और इसे गोल घेरे में दीपक को रखें, क्योंकि दोस्तों गंगा जल बहुत ही पवित्र माना गया है और महादेव का वरदान भी गंगा जल को मिला हुआ है। तो गंगा जल में सबसे पहले तो कोई भी बुरी शक्ति प्रवेश नहीं कर सकती, इसलिए कभी भी गंगाजल खराब नहीं होता और गंगाजल हर तरह की ऊर्जा को सकारात्मक ऊर्जा में बदल देता है। और अगर आप गंगा जल से बने हुए गोल घेरे में दीपक को रखेंगे तो यह आपकी पूजा में किसी भी शक्ति को विघ्न नहीं डालने देगा और कोई भी नकारात्मक शक्ति आपकी दीपक को बुझा नहीं पाएगी और आप निर्विघ्न अपनी पूजा संपन्न कर पाएंगे और दैवीय शक्तियां भी आपके जीवन में अपनी कृपा और आशीर्वाद बना रखेंगी।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको गुरुजी के बताई हुई जो पाया आज हमने इस वीडियो के माध्यम से बताए हैं आपके लिए शुभ फलदायी होंगे और बारह जी महाराज हर संकट से आपकी रक्षा जरूर करेंगे। तो अगर आपको गुरुजी की बात अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम, जय बागेश्वर सुझाव सरकार, जय हनुमान जैसी दौरान जरूरी है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।